चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और समझते हैं कि stock market के वो कौन से 101 सवाल हो सकते हैं जो आपको stock market में सफल बनाने में मदद करेंगे। इस पूरी वीडियो के अंदर में हम 101 सवाल आपके लिए लेके आए हैं। जी हाँ, बिल्कुल बेसिक्स हैं, बिल्कुल जीरो से हैं, जो अगर एक बिगिनर समझ ले तो मैं आपको प्रॉमिस कर सकता हूँ stock market में काम करना आपके लिए बेहद बेहद ज्यादा आसान हो जाएगा। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि पहला सवाल आपके जहन में क्या हो सकता है। तो पहला सवाल एक बिगिनर के दिमाग में आया कि stock market है क्या, what is stock market. जी हाँ, आंसर कितना आसान है। मैंने आपको डिस्कस किया था थोड़ी देर पहले कि stock market क्या है। It is a place, it is a place where we buy and sell shares of a listed company. मतलब जितनी भी कंपनीज आईपीओ के माध्यम से एनएसई बीएसई में एक्सचेंज पे लिस्टेड हो जाती हैं, उनमें अगर आप शेयर्स को खरीदना बेचना चाहते हैं तो वो प्लेटफॉर्म है stock market का। जी हाँ, stock market एक ऐसा प्लेस है जहां पे आप इक्विटीज को सेल या परचेज कर सकते हैं। दूसरा सवाल खड़ा होता है कि ये शेयर्स कौन खरीदता बेचता है, कौन है, बताइए, सोच के देखिए कौन होगा। या तो वो एक इन्वेस्टर होगा या वो एक ट्रेडर होगा। जी हाँ, ट्रेडर और इन्वेस्टर ही इस stock market में शेयर्स को खरीदते और बेचते हैं। अब समझने की कोशिश करते हैं कि इन्वेस्टर कौन होता है, कौन होता है ये इन्वेस्टर। कोई भी इंसान जो किसी शेयर को अगर लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम के लिए खरीदता है उसको हम इन्वेस्टर कहते हैं। जनरली हमें कहा जाता है कि हम एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं या एक शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हैं। लंबी अवधि के निवेशक को कहा जाता है जो एक साल से ज्यादा अपने शेयर्स को होल्ड करता है अपने डीमैट अकाउंट में, उससे पहले उसको नहीं बेचता है। वो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर कहा जाता है छह महीने वालों को या साल से कम ड्यूरेशन वाले जो लोग होते हैं जो इन्वेस्टर्स शेयर्स को होल्ड करते हैं उनको शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स कहा जाता है। अगला सवाल है कि ट्रेडर कौन है, डिफरेंस क्या है। ट्रेडर वो इंसान है जो बाइंग और सेलिंग करता है स्टॉक्स की शॉर्ट ड्यूरेशन में। जी हाँ, कम समय के अंदर में आज लिया आज ही बेच दिया, आज लिया कल बेच दिया, दो महीने बाद बेच दिया, छह महीने बाद बेच दिया, वो ट्रेडर कहलाएगा। मतलब वो ट्रेडिंग करता रहता है, बट इन्वेस्टर है लेगा लेके भूल जाएगा। जनरली ट्रेडर्स इंट्राडे ट्रेडर्स या स्विंग ट्रेडर्स को कहा जाता है। इंट्राडे ट्रेडर्स क्या होते हैं, जो सेम डे सेम ट्रेडिंग दिन में आप खरीदते हैं, बाइंग और सेलिंग कर देते हैं। जो स्विंग ट्रेडर होते हैं वो आज खरीदते हैं, they buy today and they sell either tomorrow और may be a weekly time, एक हफ्ते बाद बेचते हैं, या कभी-कभी स्विंग एक महीने का भी होता है, कभी-कभी तीन दिन का भी होता है, कभी-कभी दो दिन का भी होता है। तो स्विंग ट्रेडर होगा बेसिकली जो लेके जाएगा और सेम डे बेचने वाला कहलाएगा इंट्राडे ट्रेडर। अब सवाल ये रहता है कि बेहतर कौन है, ट्रेडर या इन्वेस्टर। stock market एक वेल्थ क्रिएशन का अड्डा है। जी हाँ, यहां से आप वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं, यहां करोड़पति लखपति बनने की कोशिश कर सकते हैं। तो जीतता कौन है? जीतता है इन्वेस्टर, क्योंकि उसको मालूम है उसने एक पर्पज से स्टॉक को खरीदा है, वो एक थीम के साथ काम कर रहा है, सरकार की नीतियों के साथ शायद वो अपने आप को मैच करने की कोशिश कर रहा है, या उस कंपनी की पॉलिसीज के साथ या उस कंपनी के प्रोडक्ट सर्विसेज के साथ में अपने आप को रिलेट कर पा रहा है। उसको लगता है कि आने वाले समय में समय अच्छा होने वाला है, इस प्रोडक्ट या सर्विसेज की डिमांड बढ़ने वाली है, तो वो निवेशक कहलाता है और निवेशक बन के वो अच्छा खासा रिटर्न्स कमा पाता है आने वाले समय में लंबी अवधि के दौरान। बट ट्रेडर को क्या रहता है कि आज ही कुछ चवन्नी अठन्नी का काम किया जाए, आज ही पाँच सौ कमा लिया जाए, आज ही हजार रुपये कमा लिए जाए, आज मेरी सैलरी निकल जाए तो शायद मेरा काम चल जाए। बट हाँ, ऐसा होता है कभी कभी आपको रोज के पाँच सौ रुपये आ भी जाएंगे, बट जब जाने लगते हैं तो आप घबरा जाते हैं क्योंकि आपको मालूम नहीं है वो पैसे क्यों आए थे। तुक्के से काम करने वाले लोग एक खराब ट्रेडर बन जाते हैं। बट जो ट्रेडिंग की दुनिया में भी प्रोफेशनल बनना चाहते हैं, जो प्रोफेशनल ट्रेडर होते हैं, उनका डिसिप्लिन बहुत ही जबरदस्त होता है। बहुत सारी मेहनत करने के बाद वो ट्रेडर बनने की ठानते हैं। जी हाँ, कैपिटल अच्छी खासी उनके पास होती है, एक डिसिप्लिन उनके पास होता है, फिर वो ट्रेडर बनने की कोशिश करते हैं। तो जनरली अगर देखा जाए तो, तो इन्वेस्टर हमेशा बाजी मारता है एक ट्रेडर के ऊपर में। 99%, I can tell you 99% of trader fails because of lack of knowledge. Yes, knowledge अच्छी नहीं होती है, कैपिटल एडुकेट नहीं होता है, डिसिप्लिन अच्छा नहीं होता है, इंपल्सिव ट्रेडिंग वो लोग करते हैं, इसलिए उनके हारने की वजह बहुत सारी बन जाती हैं। अब अगला सवाल आता है कि हम stock market में स्टार्ट कैसे कर सकते हैं। stock market में स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले आपको एक डीमैट और ट्रेडिंग की जरूरत है, वो जो आप किसी भी एक रिनाउंड ब्रोकर के साथ खोल सकते हैं। कुछ ब्रोकर के लिंक तो मैंने इस वीडियो के नीचे दे दिए गए हैं। ज़ीरोधा है, अपस्टॉक्स है, एंजल ब्रोकिंग है, स्टॉक्स कार्ट है और बहुत सारी कंपनी है जिनको आप क्लिक करके अपना डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट आज ही खोल सकते हैं और आज ही अपनी ट्रेडिंग की और इन्वेस्टमेंट की शुरुआत को कर सकते हैं। नहीं तो आप अपनी पसंद से जहां चाहे वहां अकाउंट खोल सकते हैं, पर आपको अकाउंट ब्रोकर के पास खोलना होगा। कहां पे, मैंने आपको थोड़ी देर पहले भी बताया था, ब्रोकर। ब्रोकर एक इंटरमीडिएटर है, एक एजेंट है जो एक्सचेंज और हमारे बीच में काम करता है। एक्सचेंज में हम डायरेक्ट अकाउंट नहीं खोल सकते, तो एक्सचेंज और क्लाइंट के बीच में जो कड़ी होती है वो ब्रोकर होती है। यहां पे आपको इसके थ्रू ही अपने डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट को खोलना पड़ता है। ये जरूरी है, कंपलसरी है, मैंडेटरी है।